नमस्ते दोस्तों आपका स्वागत है ससीज बेज कीचन में आज मैं बनाने जारे हूँ आलू परवल की मसालेदार सबजी परवल की सबजी आप चावल रोटी याप पूरी के साथ खा सकते हैं और आप हमारे वीडियो को लाज तक देखिएगा चलिए बनाना सुन करें खढ़ाई को हमने गैस पर रख दिया था खढ़ाई हमारी गर्म हो गई है अब इसमें तेल डाल दे रहे हैं चार बड़े साइज के आलू को उसका छेका उतार कर उसी छोटे टुपोर में कात लिया है अब आलू को तेल में डाल दे रहे हैं तेल में मारा गर्म हो गया आलू को दाल दे रहे हैं तो ऐसी आख को हम पेज रखेंगे आलू को गोर्डर ब्राउन दोने तब दूलेंगे आलू को आप वीच-वीच में ऐसे चलाते रहेगा ताभी अच्छे से कपजाए आलू ठाई दो गया है अब इसको निकाल कर इसलिए परवन को भी ठाई करेंगे परवर को भी प्राउन दे रहे हैं परवा को भी गोल्डरन प्राउन मुने तब भूनेंगे तब तक फ्राज हो रहा है तब तक चले टमाटर प्याज को पीछ ले पीन बड़े साइज का टमाटर था उसको हमें धो कर काट जा है इसमें किसेंगे तमाटर को मुने पीछ लिया है अब इसी जार प्याज लसून अधर को पीछेंगे दो बड़े साइज के प्याज को हमने बारी काट लिया है दो हरी मिर्च बारी कटा हुआ थोड़ा सा अधरक 10 बारक लिया लसून हमने प्यास रख लिया है इसे फ्राई करने के लिए जबजी में हम पेश्टे पुरा तयार करने है अच्छे से पिश गया है फॉरवर हमारा फ्राई हो गया है इसको रिकार लेगा है अजया इसे निकाल दे रहे हैं आधा चमच मेथी दाना मेथी हो गया है आधा चमच मेथी दाना जीला डाल दे हैं जीला दे हैं प्याल जादे हैं बैस के पाँ के देखिए निए बैस के पाँ के दिए निए देखिए वाट मेथी आधे हैं प्याज भूंगे आए, अबीज बादर के लेंशें, मेच्छा का पेस्के जाएंगे तो मिलाव जाएंगे जाएंगे रिखी उतर मसाला डालेंगे इस चमाज जर्मसाला डालेंगे आधा चमाज धन्या पाउडर एक चमाज हली पाउडर एक चमाज लाल मिर्स पाउडर अबी मसाला स्की पाउडर नहीं जब अब जाएगा तो पेस पोलने लगी न मसाला मेरा बोग रहें जिए इसकी कुट्बू आने लगी नहीं एक चमाज को जालेंगे मसाला बूब भी जाओर झाल दूम्स एक चमाज कॉड़के नहीं kayak करुड़के नह्यों जिए रख जालान्या बड़गा प्रइट उड़के लोग्ता करेater पाउड़के लालें जब रग़गाई करणने तमाज तो आप जीश में चलाते रहीएगा, यह तो रूचे का राही में लग जाएगा, मसाला हमारा पग्या देखे पेश कोरने लगा है, अज इसमें चेक्पतो भी पाने डालेंगे गा, पाने मुझे बाहर आने लाएगा, तब पहुआ लगा वाली बोलो को जालेंगे, नमक स्व हमसे पान सुनेक लेश इठाते रहे हैं बलने के लिए, चली इसको खोल के देखने, पाने में भी वाल आने लाएगा है, पानी पग्या आएगे, नहीं पारवा लालो को जाएगे, सब्जी को खोल कर देख ले रहे हैं, इसलिए अच्छी सुबाला रहे है, सब्जी पख गई है, अभी तो बाहर मुझा रहे हैं, हरी धन्या डाल दे रहे हैं, चली पाउल निकाव ले रहे हैं, अब हरी धन्या इसका गार्निस कर दे रहे हैं, परवल आलो की मसालेदार सब्जी बनकर तयार है, बहुत ही तेश्टी बनी है, अब आप भी अपने घर पर बनाईए, अपने घर के सज़स्टों को खिलाईए, और खुद खाईए, हमारे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, धन्यवाद है